हेलो स्टुडेंट मैं पवन भमूरिया है कि उड़ान डिजिटल के आनलाइन प्लेटफर्म पर आपका स्वागत करता हूं आज हम चेप्टर दस फिजिक्स का तरंक प्रकासी की क्या अबजिक्टिव डिस्कस करेंगे अबजिक्टिव चेप्टर है डेखते हैं क्या है आपक्जिक्टिव किस टाइप के अबजिक्टिव में से आते हैं पहला कोशन है चूज्ट और करेक्ट ऑप्सं संभी गलप चुनकर लिख्यए इस्टार्ट करते हैं एक तरंग एक सथान से दूसरे सथान तक संचरन करती है, तो किस के थुरू, तरंग मतलब वेव जो है वेव फ्रंट, तो वेव प्रोपगेट फॉर्म वन प्लेस तो अनादर, तो वो किस फॉर्म में करती है, एनर्जी के फॉर्म में, तो एनर्जी जो है वो तरंग के साथ, वेव के साथ, मुझ करती है, वन प्ल इन्यवाउंड फालोलींग तो कौन सा ऐसा फिनॉमीन सान्य जिसके थो हम विशनक्तकों प्रकास वे इथी करण में पो था क्या होता है। इंटर्फेरेंश में ईंपोर्टन कोश्चन हो सकता है、 अनर्जी डिस्ट्रॉइ नहीं होती ये nee इस ये फिर से WITRIT होती है, पुनर वित्रीत होती है तो यहां उर्जा का पनओर वित्रण होता है अपने बढ़ा होगा दो टाइप की फ्रिंज बंदती है एक फ्रिंज चमकीली बोलते हैं और एक को दिपत और अदिपत बोलते ब्राइट और डाक फ्रिंज हम यूज करते निम्न में से कौन सी परिगटना प्रकास तरंगों में होती किन्तु ध्वनी तरंगों में नहीं तो गाते हैं आजैस रखेंगे आएंपी कोशियन ने आता रहता है इक नस्य फ्रकास के दो इस्तरोतों कुला संबदक कब कहा जाएगा तो तो फेज जिप्रेज फेज डिपेंडेंट कब कहेंगे हम थो का बोलेंगे हम फेज डिपेंडेंड अपको आप्सन दीए वेवलेंद सीम हो, हायाम सेम हो, एम लिडूर्विट सेम हो, आयाम और वेवलेंथ दोनों सेम हो, या फिर तरंग धेर हो तो यह जो C है यह right होगा वेव जो length है वेवलेंथ सेम होना चाहिए और face का जो difference है वो constant होना चाहिए एंगल जो होता है،相 shaped वो जो 5 है उसका जो difference है वो क्या होना चाहिए constant होना चाहिए change नहीं होना चाहिए तो याद रखेंगे wavelength जो है same हो और phase difference क्या होना चाहिए same होना चाहिए constant होना चाहिए अगर वो दोनों कैसे हैं कला संबत्त है phase dependent है next दो तरंगे दिए even is equal to e not sin omega t or e2 is equal to e not sin omega t plus 5 अब यहां बोल रहा है विनासी व्यति करनों विनासी मतलब destructive interference होना चाहिए तो उसके लिए क्या condition है तो अगर constructive interference हो तो constructive के लिए condition है कि हमारा जो एंगल वो वो टूपाई हो जीरो हो फोर पाई हो 6 पाई हो यह होगा constructive के लिए मतलब संपोसी व्यति करन के लिए सारते हैं और अगर विनासी की बात करें destructive की बात करें तो यहां पर phase angle पाई होना चाहिए थ्री पाई होना चाहिए फाइप पाई होना चाहिए तो जो भी इसमें से बेस्ट होगा वो हो जाएगा सी जो है वो पाई phase angle होगा तब हमको destructive interference मिलेगा next question लेते हैं यह बहुत अच्छा question है यह नीट लेवल तक का question है आपको बुला है दो वेवदी है एक y1 है y1 is equal to 4sin omega t और y2 is equal to 3sin omega t plus pi by 3 आपको बुला है कि एक बिंदू परव्यती current करती है दोनों interface करती है तो जो resultant I am है वो क्या होगा तो resultant I am का जो formula होता है वो होता है root of a1 square plus a2 square plus 2 a1 a2 cos phi a1 क्या है भाई a1 4 है a2 क्या है a2 3 है और angle क्या है यह है pi by 3 बस use करते हैं आपको nearly पूछा है वैसे भी तो 4 का square 16 हो जाएगा 3 का square 9 हो जाएगा 2 के place पर 2 आ जाएगा 4 यह 3 आ जाएगा और cos 60 pi by 3 मतलब cos 60 और cos 60 की value कितनी होती है 1 by 2 2 से 2 cancel हो जाएगा यह हो जाएगा 25 and 12 तो under root 37 तो around यह value आएगी 6 के यहाँ पर आपको base सिलेक करना है approximately बोला है तो 6 is right answer होगा इसका तो 6 जो है वो resultant amplitude होगा next question प्रकास की रण के एक माध्यम से दूसरे माध्यम जब भी हमारी ray light ray travel करती one media to another media उसकी जो frequency वो चेंज नहीं होती और यह most time question ने बार बार पूछा जाता है याद रखेंगे तो कौन सी चीज नहीं होती आवरती frequency जो है वो constant रहती है बाकी सब चीजे चेंज हो सकती है तो याद रखेंगे frequency चेंज नहीं होती है व्यतिकरण होता है व्यतिकरण किस में होता है दोनों तरंगों में होता है अनुधेर्य में भी और अनुप्रस्त में भी है ठीक है तो यहाँ पर आएगा दोनों में next question fill in the blank से रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए question लेते पहला प्रकास से सम्मधित कणिका सिद्धान तो यह जो कारपल्स थेरी है यह Newton साब ने दिये तो Newton आईजेक Newton ने दिये याद रखेंगे तो Newton ने दिया है कारपल्स थेरी अफ लाइट व्यतिकरण में किसका पूर्जा का क्या होता है उनर वित्रण होता है हाइब संपोसि व्यतिकरण के लिए तरंगों के मक्त कलांतर जो फेज एंगल हो बिधी कितना होना चाहिए तो अभी बताये था मैंने टू पाइए एन के क्वाल होना जाहिए जेरो फैसे एंगल यहथए नेस More तरंग सिद्धान्त वेव थेरी किस ने दीये लाइट से रिरेटेट तो आप जानते हाई गय नाम का साइटीस्ट हो है हाई गण जो हिपति कि 이나 भीकन नाम का एक साइटिस्ट है उन्हों एव से रिदि hide याद रखेंगे तो हाइगर ने वेव थेरी दी है लाइट की नेक्स्ट है प्रकास के व्यतिकरण को प्रदसित करने वाला प्रयोग कौन सा है व्यतिकरण तो यंग डबल स्लिट प्रयोग है डबल स्लिट जो एक्सपेरिमेंट है यंग का याद रखेंगे, यंग्स, y-u-n-g, यंग्स, double slit, slit, experiment, यंग्स का द्वी-स्लीट प्रयोग, यंग्स का द्वी-स्लीट प्रयोग जो है, वो क्या करता है, वो explain करता है, interference को, next question, साबुन का बुलबुला किस घटना के कारण रंगीन दिखाई देता है, most time, question ने, याद रखेंगे, व्यती करण के कारण, साबुन का बुलबुला कैसा दिखाई देता है, रंगीन, interference, interference के कारण, ये colorful दिखाई देता है, चार और पांच आयाम वाले प्रकास के मद्य व्यतिकरण की घटना हो तो दिप्त और अदिप्त फ्रिंजों की तीरताओं का अनुपात क्या होगा तो आपको क्या दिया है? Amplitude दिया है A1 की value 4 दिये A2 की value कितनी दिये? 5 आपको पूचा है Imax by Iminimum क्या ratio और इसका एक formula होता है A1 plus A2 by A1 minus A2 का whole square कुछ नहीं करता है? दोनों को एक बार add कर दो 4 plus 5 का square divide by 4 minus 5 का square यह हो जाएगा 9 का square 81 यह minus 1 का square 1 हो जाएगा तो ratio हो जाएगा 81 is to 1 एकल स्लीट द्वारा विवर्तन, खालिस्तान विवर्तन का उधारन है diffraction by a single slit is an example of frenal diffraction यह frenal diffraction, frenal ने एक experiment किया था तो frenal diffraction का एक example है next question जामिती चाय में प्रकास के अतिक्रमन की घटना को diffraction बोलते हैं यह जो last question था diffraction तो यही इसका right answer ने diffraction जामिती चाय में प्रकास के अतिक्रमन की घटना को विवर्तन कहा जाता है क्या कहा जाता है विवर्तन in geometry the phenomena of and current of light into the shadow is called diffraction next question है कला संबद्द इस्त्रोदो के प्रकास तरंगों के मध्य कलांतर समय के साथ क्या होता है देखी कला संबद्द अगर phase difference between the light wave of the optical source remaining dash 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 with time तो यह आएगा constant इस्थिर रहता है यह जो कला का अंतर है यह बदलता नहीं है इस्थिर रहता है या अपरिवर्तित रहता है तो जो phase angle है वो कैसा होगा phase angle change नहीं होगा no change in phase angle तो कोई change नहीं होगा constant होता है next question है one word है answer in one word देखते हैं पहला एक तरंगागर के दो बिंदों के बीच कलांतर क्या होता है एक ही तरंगाग एक ही वेव फ्रंट है और उसके दो पॉइंट पर फेज डिफरेंस क्या होता है तो फेज डिफरेंस बिट्वीन two point in any वेव फ्रंट is zero तो सुन्य होता है याद रखेंगे किसी एक तरंगागर पर दो बिंदों ले ले तो वहाँ फेज का डिफरेंस वहाँ कला का अंतर सुन्य होगा फिल्मों की सत्व में रंग का कारण क्या है तो अभी बताया था मैंने बताया था व्यती करण इंटर्फेरेंस व्यती करण इंटर फियरेंस इंटर्फेरेंस के कारण व्यती करण के कारण जो कलर फिल्म जो है उसमें कलर आ जाता है यदि प्रकास की कला संबत तरंगे विन्यासी वेतिकरण उत्पन होती है तो उनके मध्य कलांतर क्या होना चीए अगर destructive interference generate हो रहा है तो जो phase angle है 5 उसकी value क्या होना चाहिए तो उसकी value होना चाहिए 2N प्लस 1 इंटू पाई केकवल यहां पर अगर 0 रखेंगे एन की value तो पाई आ जाएगा 1 रखेंगे तो 3 पाई तो पाई 3 पाई 5 पाई इस टाइप से आएगा destructive के लिए और 0, 2 पाई 4 पाई 6 पाई ऐसा आएगा किस के लिए constructive के लिए तो यह विनासी व्यतिकरण की सरते हैं तो विनासी व्यतिकरण में पाई 3 पाई 2 पाई phase angle कलांतर हो सकता है समपोसी के लिए 0, 2 पाई 4 पाई 6 पाई कलांतर हो सकता है प्रकास के उयतं करण के लिए किस प्रकार के इसरो दो क्या ओसकताultur फेंडंड इस न्यूंग निथा- नहीं कि विवर्तन प्रतिरूद प्राप्त करने के लिए स्लिट का द्वारक कितना ओना चाहिए तो what should be the aperture of the slit to be obtained the diffraction pattern तो diffraction pattern में आपको बुला है diffraction pattern प्राप्त करने के लिए size of slit क्या होना चाहिए तो slice of slit जो है वो wavelength के size का होना चाहिए जो भी light है light का wavelength है उस side का aperture होना चाहिए जिससे की क्या हो सके diffraction pattern मिल सके नेक्स्ट है यंग के द्विश्लिट प्रयोग में fringe की चोड़ाई क्या होती है तो fringe की चोड़ाई को हम बीटा से denote करते है और बीटा is equal to d lambda by 2d होता है तो ये है fringe की चोड़ाई फिट्थ ये जो यंग double slit experiment है उसमें formula fringe है d lambda by 2d next मेजद कॉलम है देखते हम मेजद कॉलम प्रकास का कणिका सिद्दान तो कणिका सिद्दान किस ने दिया है कारपल सेरी आफ लाइट किस ने दिये Newton ने प्रकास का तरंग सिद्दान वेद हेरी आफ लाइट जो ये वो हाईगन ने दिये जामिती छाय में प्रकास का अतिक्रमन, प्रकास का जब भी जॉमेट्रिक सेडो में पेनिट्रेशन आफ लाइट आ जाए, तो इसको हम बोलते हैं वीवरतन, डिफ्रेक्शन, उर्जा का पुनरवित्रन, एनर्जी का री डिस्टिबिशन जो होता है, वो किस में होता है, कि यहाँ पर यह जो पिंग करना है, तर्ण सिद्धदान्त हम बोल चकते हैं, दृध्यक तरंग का सिद्धदान किस ने दिया है, आईगन है, और यहाँ पर प्रकास का तरंग सिद्धदान्त, अगर हमारे पास कोई अप्षन नहीं है, तो उसके इसाप से हम मैक्स вам करता है और यह मोस्ट पॉइंट है सेकंडरी तरंग का सेकंडरी वेव फ्रंट का जो लॉजिक है वो किस ने दिया है हाइगन ने दिया है हर यह जो हमारा फिजिक्स का चेप्टर था बहुत आसान सा चेप्टर है आपको थ्री मार्क्स के अबजेक्टिव कवर करेगा मैंने फोर बोल दिया था दो थ्री माक्स के अबजेक्टि इसमें से आएंगे और आप इतना पढ़ लेंगे तो आप इसली आप अब जिजानित कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बता है थैंक यू